हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत सारा स्वागत है। यहाँ पे मैं मेथी आलू बना रही हूँ, जो कि सीज़न का पहली बार है। आ, मतलब इस सीज़न में पहली बार बना रही हूँ। और मेथी आलू तो हमारे घर में सबको पसंद है, तो इसको मैं लहसुन सूखी मिर्ची से इसका तड़का लगाती हूँ। और आज मैंने ब्लॉग अपना किचन से स्टार्ट किया है, मतलब खाना बनाने से स्टार्ट किया है। तो मेथी को अच्छे से काट के धो के सामने आपके रखा हुआ है और बस गैस जला दी, कढ़ाई गर्म हो रही है, तब तक मैंने बोला लहसुन वगैरह काट लेती हूँ। और ये रात के रात से ही मैंने वीडियो स्टार्ट कर दी थी। रात को आठ या साढ़े सात ऐसे बज रहे होंगे, मुझे इतना याद नहीं है। तो ये देखिए मेरा तेल गर्म हो गया है, इसमें मैंने लहसुन डाल दिया। और आप लोग कमेंट करिएगा आप लोग कैसे मेथी आलू को तड़का देते हो, मैं तो इसी तरीके से देती हूँ। और आलू को मैंने छीला नहीं है, बिना छीले हुए डाला है, क्योंकि इस तरीके से आलू बनते हैं ना, गाँव की फीलिंग आ जाती है। क्योंकि जब मैं गाँव में जाती हूँ मम्मी या फिर ससुराल में तो ऐसे ही बनते हैं, तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। सब्जी से याद आया, आप लोग कल कमेंट कर रहे थे कि आपकी वीडियो क्यों नहीं आई, वीडियो क्यों नहीं आई। तो करवा चौथ के सुबह ही सुबह हम मेरे ससुराल में, जो कि हमारे परिवार में कोई ख़त्म हो गया, तो इस वजह से मेरी वीडियो नहीं आई। और बस ये जा पाए, मैं तो नहीं जा पाई क्योंकि मेरी तबीयत इतनी ठीक नहीं थी और फिर दो दो बच्चे थे तो इस वजह से। और फिर ये है ना, वो उनके बच्चे भी हैं और फिर अच्छा नहीं लगता है। और फिर इतना वो था, मूड तो ख़राब हो ही जाता है, भगवान ऐसा मनहूस दिन किसी को ना दिखाए। तो बहुत मूड ख़राब था, फिर दिमाग में वही बातें चलती रही, कैसे क्या होगा कैसे नहीं, इनसे भी मैं बातें करती रही। जब किसी के साथ हम साथ फेरे डाल के लाए, वो बीच रास्ते में साथ छोड़ दे तो कैसा लगता है। तो बस मेरे जेठ जी का फ़ोन आया था गाँव से कि ऐसे ऐसे वो उनके हस्बैंड ख़त्म हो गए हैं, तो बहुत बुरा लगा। एकदम सुबह सुबह ऐसी खबर सुनो ना तो पूरा दिन कैसे जाता है। तो दिमाग बहुत अपसेट रहा, बहुत इनका भी मेरा भी, बहुत रुका ही नहीं गया। तो ऐसे बहुत रोना सा, आप समझ सकते हो जिसके साथ बीतती है उसके घर पे क्या हो रहा होगा, कैसे रह रहे होंगे, जिसके साथ हमें ज़िंदगी बितानी होती है वो हमें पल में छोड़ के चला जाता है तो कैसा लगता है। तो पूरा दिन बस व्रत खोला और सुबह रात को सुबह रात बिताई, सुबह ही मेरे ससुराल से फ़ोन आ गया। तो बहुत मुझे मुझसे ये सब आपको पता है वो इतनी जल्दी से बहुत वो हो जाता है, मुझे बहुत वैसी वैसी फीलिंग आने लग जाए। तो कुछ भी मूड नहीं किया, ना खाना का ना कुछ। तो ये सारा खाना, क्योंकि दूसरे दिन वॉइस ओवर कर रही हूँ तो सारा खाने का पड़ा हुआ है, कोई मतलब नहीं था, बना के रख लिया था, सारा का सारा रखा रह गया। तो ये था ससुराल की बात आई, याद आ गया। तो ये देखिए बातें करते करते सब्ज़ी छुक भी गई और बन भी गई। देखिए कितना अच्छा से ऑयल छोड़ दिया हमारी सब्ज़ी ने। तो ये रीज़न था, ये सब कुछ था। अब देखिए शायद हम, हमारे यहाँ तेरहवीं होती है। तेरहवीं पे हम लोग जाएँ, मैं जाऊँ क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं, फिर दो दो को लेके तो थोड़ा दिक्कत हो जाता है। तेरहवीं होएगी ना, तब हम फुल फैमिली जाएँगे वहाँ पे, आप लोगों को भी दिखाएँगे। और उनके हस्बैंड ख़त्म हुए, वो ज़्यादा एजिड भी नहीं है। तीस पैंतीस की उम्र होगी उनके और बच्चे भी ज़्यादा बड़े बड़े नहीं हैं तो आप सोच सकते हो बच्चों के सर से बाप का साया हट गया और बीच रास्ते में जीवन साथी साथ छोड़ देता है तो कैसी फीलिंग आती है। बहुत अजीब सा लगता है। आप लोग सोच रहे हो क्या, पर आपको बताना ज़रूरी होता है। थोड़ा ये है ना, आप लोगों से शेयर कर लो तो अच्छा लगता है थोड़ा सा, क्योंकि दिमाग से वो चीज़ें निकल जाती है। अगर नहीं किसी से शेयर करो तो निकलती नहीं है। और यहाँ पे मैं बेड खोल रही थी, करवा चौथ का जो भी सामान निकाला था वो मैं रख रही थी और बेडशीट निकाल रही थी, जो कि मेरी बेडशीट सारी फट चुकी है, अच्छा नहीं लगता है तो इसलिए। और मेरा बेड पूरा टूट चुका है, पूरा का पूरा ख़राब हो चुका है, पर और कोई जगह नहीं है। देखिए मैं बेडशीट दिखा रही हूँ कितनी फट गई है, तो <laughs> क्या करे, गरीबाई है, कोई नहीं, ऐसे ही टाइम नहीं होगा, टाइम बदल जाता है। तो इसको झाड़ के यहाँ पे मैं बेडशीट बिछा देती हूँ और फिर बाकी का काम खाना बना के रख ही दिया है मैंने। सब्ज़ी मेरी रात की पड़ी है, बस अभी मुझे बच्चों के लिए कुछ बनानी है तो है नहीं, तो हो जाएगा। बेडशीट मैंने दूसरी निकाली है, तकिए खोली दूसरी निकाली, मैचिंग किया नहीं है, पर हो जाता है, दिमाग काम ही नहीं कर रहा था कुछ भी। आ, कुछ आपको पता, दिमाग मेरा बिल्कुल ऐसी चीज़ें सुन लूँ ना तो मुझसे दिमाग दिमाग काम नहीं करता है, ये समझाते पर नहीं चलता है दिमाग। और ये सारा करके बस नहा के, तो सुबह ही नहा ली थी, चेहरे पे कुछ नहीं लगाया, बस जूड़ा बना लिया है। आ, कुछ भी चेहरे मतलब सूखा सूखा भी, ठंडा मौसम होना है तो रूखा रूखा सा चेहरा हो जाता है, पर कुछ भी नहीं किया, बस काम में लग गई क्योंकि काम बहुत ज़्यादा हो जाता है सुबह सुबह का। और बेडशीट डबल बेड की बेडशीट है, थोड़ी सी दिक्कत हो रही है मुझे बिछाने में, पर मैंने खुद बड़े डबल बेड की ली है क्योंकि ना डबल बेड की खिसकती नहीं है, सिंगल बेड की ना बच्चे पूरा इधर खिसका के लिए आते हैं, तो मुझे डबल बेड की ही ठीक लगती है। तो आप लोग बताइएगा डबल बेड की बेडशीट कैसी लगी, आ, कलर अच्छा है कि नहीं अच्छा है। और बस हो गया, बिछ गया। और सोना देखिए कैसे घूम रही है इधर से उधर, इधर से उधर, वो घूमती रहती हैं। और वंशिका तो अपने काम से लगी है, वो तो शायद वो फ़ोन पकड़े हुई है।
क्योंकि फ़ोन ज़्यादातर वही पकड़ती हूँ और कोई तो तीसरा है नहीं, हम माँ बेटी रह गए हैं तो उन्हीं से मोबाइल पकड़वाती हूँ। तो बेडशीट बिछ गई है, तकिए की खोली चेंज कर दूँगी और ये काम तो सिमट गया, हो गया। अब थोड़ा बहुत बाहर की सफ़ाई करनी है, जो कि मैंने बर्तन कपड़े धोए थे तो थोड़ा बाहर पड़ा है, बाहर की सफ़ाई करके फिर ये सब निपटा दूँगी। पहले ये तकिए की खोली चढ़ा दूँ। ये देखिए मैचिंग नहीं हो रही है ना तकिए की खोल, क्योंकि ये दूसरे बेडशीट के पर अब कोई नहीं, मैंने निकाल ली है तो अब इनको ही चढ़ा देती हूँ। तो ये देखिए चढ़ गए, अच्छे लग रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने कपड़े और बर्तन धोए थे, तो यहाँ पे मुझे साफ़ करना होता है क्योंकि यहाँ काई जम जाती है इसलिए। तो जब गंदगी करेंगे तो साफ़ भी तो करना होता ही है। तो यहाँ से पहले झाड़ू से निकाल दूँगी और यहाँ पे यहाँ पे कोई बर्तन साफ़ करने का नहीं है, पर उधर बहुत सारे लोग बर्तन साफ़ करते हैं ना तो लाइन लग जाता है, तो इसलिए मैं तो यहाँ पे ही कर लेती हूँ। और इसको कभी-कभी ब्रुश से भी रगड़ना पड़ता है क्योंकि काई जम जाती है बहुत। और इस तरीके से चुन्नी बांध लेती हूँ मैं, क्योंकि चुन्नी के बिना मुझे नहीं अच्छा लगता ब्लॉग करना, अटपटा सा लगता है। तो ये देखिए यहाँ पे मुझे ये बुरुश से कर दो ना तो ये काई छूट जाती है, पर दो दिन में तीन दिन में फिर से ये आ जाती है, पर कोई नहीं, तीन दिन में चार दिन में करते रहो करते रहो हो जाता है। कभी इससे भी आज़ादी मिल जाएगी। बहुत कभी-कभी हो जाता है काम, कभी-कभी करता मन नहीं करता मुझे करने का। ऐसा सब सुन लूँ तो, तो ना मैं खाना खा सकती हूँ और ना कुछ भी कर सकती हूँ। तो चलिए यहाँ की मेरी सफाई हो गई है, यहाँ पे बस वाइपर मारना है और बस। और अगर आपको मेरी वीडियो रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लाइक करना भूल जाते हो, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आप लोग मुझे सपोर्ट करिए, आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो चलिए ये सफाई करके वाइपर मार देती हूँ। फिर मुझे थोड़ी सी ये रोटी बनानी थी सफाई कर, क्योंकि सब्जी पड़ी है मैंने बताया ना। बस ये आप जब मैंने नवरात्रों में शायद रोटी शेयर की थी तो आपके कमेंट आए थे कि दीदी पूरा शेयर करिए, तो इसलिए मैं आज आपके साथ फिर से शेयर कर रही हूँ। ये आलू है, प्याज, लहसुन सब कुछ मैंने पहले से ऑलरेडी तैयार करके रख दिया था और बस इसमें मुझे मिर्ची और ये सब करके एक टमाटर करके, टमाटर को मुझे धो लेना है और इसको छौंकना बहुत जल्दी बन जाती है, बच्चे भी खा लेते हैं और फिर हम तो खा लेते हैं। रोटी रात की बची हुई वेस्ट नहीं करते। वैसे शेयर की है पर आप लोग कमेंट आए थे दोबारा से करना समझ में नहीं आया था मुझे, तो मैंने बोला चलिए मैं बना ही रही हूँ तो मुझे शेयर करने में क्या जा रहा है। तो लहसुन और प्याज मैंने डाल ही दिया, ये टमाटर कट करके इसमें डाल दूँ। भूजना तो है नहीं, किसी को फ्राई वगैरह नहीं करना क्योंकि कुकर में सब एक साथ फ्राई हो जाएगा। तो ये देखिए टमाटर डाल दी, इसमें जो भी मसाले होते हैं हल्दी, मिर्ची, धनिया, गरम मसाला, नमक, ये सब डाल के और आलू, एक आलू इतना ना काफ़ी सारा हो जाता है, खाया भी दो रोटी में ना मतलब तीन जनों का पेट भर जाए, तीन या चार जनों का हो जाता है। और मसालदानी मैंने निकाल ली है, इसमें सारे मसाले ऐड कर देने हैं।
मतलब आपके रोटी पड़ी हो, थोड़ी बहुत छोटी मोटी सी भूख नहीं आती है तो ये आपकी भूख को एकदम से ख़त्म कर देगा। तो ये देखिए मसाले गिर गए और साथ के साथ मैं रख समेटती भी जाती हूँ, ऐसा नहीं मैं फैलाती जाऊँ, क्योंकि थोड़ा कैमरा सेट करके ना घर को भी अच्छा रखना होता है नहीं तो बहुत सुनना पड़ जाता है। तो इसलिए चलिए मसाला हो गया, इसमें रोटी डाल दी, कोई मुश्किल नहीं है। ये देखिए हम लोग तो भैया खा लेते हैं। हाँ क्योंकि जब बहुत वो होता है यार, इतना महँगा है सब कुछ तो कैसे ख़राब करे, नहीं किया जाता है। तो इसको कुकर में बंद कर देंगे और दो या तीन तीन गिलास पानी डाल के और इसे बंद कर दीजिए और दो सीटी में ये हमारा बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए कुकर बंद कर देते हैं और इसे बनने के लिए हम लोग छोड़ देते हैं, ये बन जाएगा दो मिनट में।
हैं आप सब लोग मेरी रोटी बन गई है जो कि मैंने तड़का दिया था। ये देखिए, और सारा बेडशीट वगैरह, ये देखिए। ये है नहीं, ये गए हुए हैं, मैंने बताया ससुराल से ऐसे ऐसे खबर आई थी, इसलिए मैंने कल वीडियो पब्लिश नहीं की। मैं नहीं जा पाई क्योंकि सोना की तबीयत ठीक नहीं है, मेरी भी नहीं है, आप लोग देख ही रहे हो तो इस वजह से। मैंने बोला आप लोगों से बातें कर लेती हूँ और आप लोगों को बता देती हूँ। ये सोना, इसको जल्दी जल्दी से निमोनिया के ये सब हो जाता है। पता नहीं क्या और इतना हँसी खुशी का टाइम करवा चौथ वगैरह चल रहा था और बीच में ये हो गया। पर क्या कर सकते, किसी की बस में नहीं है ना, ये रख दो। किसी के बस में नहीं है ना तो इसलिए। और मुझे करनी है दीपावली की सारी क्लीनिंग मेकओवर करना है, जल्दी से करूँगी। पूरे घर का मेकओवर करूँगी। क्योंकि मैं दिखाना चाहती हूँ आप लोगों को। अभी बंसिका बनने दो उसको। हाँ देखिए, मेहंदी लगा लो, फिर ऐसे छूटने लग जाती हाँ खुरखुरे खुरखुरे से हाथ हो जाते हैं अजीब से, और तेल लगाया, ये चल जाते फिर अच्छा नहीं लगता आ, मन भी नहीं लगता मेरा इसलिए। और मंदिर अंदर ये, ये साफ ये सारा साफ़ कर लिया मैंने, और ये हाँ कीड़े मकोड़े होते हैं देखिए बाहर। तो चलिए ये सब करके खाना खाना भूख लग रही है। ये नहीं होते तो कुछ भी बना लो वो अच्छा लग जाता है क्योंकि अच्छा क्या लगता है अकेले पेट के लिए कौन बनाता है। ये होते तो थोड़ा लगता है ये बना लो वो बना लो कि ये क्योंकि ये सब ये नहीं खाते हैं ना इसलिए। पर अकेले के लिए कुछ भी बना लो चलता है तो रात की सब्ज़ी रखी है और ये मेथी आलू बनाए थे वो और ये तो हो जाएगा हम लोगों का। और आप लोग बताना करवा चौथ कैसा मना आप लोगों के यहाँ पे। और मेरा बिल्कुल भी <laughs> वो नहीं हो रहा है इसलिए सुबह सुबह ही उनको तो निकलना पड़ा था पर मेरा ठीक नहीं था तो इसलिए मैं नहीं जा पाई। पर हम मैं भी जल्दी जाऊँगी थोड़ा सा वो हो जाए ना क्योंकि टाइम लगता है जाने के लिए इसलिए। तो चलिए मैं देखती हूँ बस सोना हटो कुकर बंद करके आने दो।
और बेडशीट सारा वैसा हो गया था, इसलिए सारा काम फ्री हो गया है। थोड़े से कपड़े थे वो नहीं धोई, मन नहीं किया मेरा, ये सब सुन के सुबह सुबह पता चल गया था तो दिमाग काम में नहीं करता, मन भी नहीं। हाथ में दर्द हो रहा है और इनको लेके बैठना पड़ता है क्योंकि ये रहती नहीं है ना, इनको गोदी में लेके बैठे रहो, जब इनकी तबीयत ख़राब हो ना तो नीचे नहीं उतरती, बस गोदी में ही लेके बैठे रहो, गोदी में ही लेके बैठे रहो। और ये कपड़े वपड़े सारे सेट किए हैं, अब सारा मुझे मंदिर अंदर कल करूँगी, आज नहीं करूँगी क्योंकि आज बिल्कुल भी कुछ भी मन नहीं करना करने का। तो चलिए मुझे दीजिए इजाज़त, कल मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।